नमस्कार, मैं प्रिया, पटना न्यूज में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं Patna की 11 फटाफट खबरों को। आज Holika Dahan को लेकर Patna में कोने कोने पर दिखी तैयारियां। आज Holika Dahan का त्योहार मनाया जाना है, वहीं इसको लेकर राजधानी Patna में भी खास तैयारियां की जा रही है। Holika Dahan की तैयारी जोर शोर से चल रही है। शहर में जगह जगह Holika Dahan को लेकर के सामग्री चौक चौराहे पर जमा कर दी गई। अटल पथ इंद्रपुरी रोड नंबर 12 के समीप Holika Dahan के लिए स्थानीय लोग लकड़ी और अन्य वेस्टेज चीज इकट्ठा करते देखे गए। इसके साथ ही आज Patna के प्रमुख चौराहों पर भी ऐसा ही नजारा देखने को मिलेगा। Patna से Bihar Board के Topper Ankit Gupta से मिलने पहुंच रहे हैं लोग। बीते दिन Bihar Board की तरफ से बारहवीं के परिणाम को जारी कर दिया गया, जिसमें ही इस बार के परिणाम में छात्रों का बोलबाला रहा। लगभग सभी स्ट्रीम में छात्रों ने बाजी मारी है। इसी में एक नाम है Patna के अंकित कुमार का। Bihar Board की बारहवीं परीक्षा में ओवरऑल टॉपर कला संकाय के छात्र संगम राज के पिता गोपालगंज के में ई रिक्शा चलाते हैं, तो वहीं वाणिज्य संकाय के Topper Ankit कुमार गुप्ता के पिता Patna के ही एक गली में सब्जी का दुकान लगाते हैं। अंकित अपने परिवार के साथ Patna के इंद्रपुरी में रहते हैं। वहीं अंकित के Bihar Board की परीक्षा में टॉप करने की खबर सुनकर उनके मित्र, रिश्तेदार और जान पहचान के लोग साथ ही मीडिया वाले पहुंच रहे हैं। Patliputra Vishwavidyalaya में 30 मार्च तक होगा UG course में Admission. अगर आप भी UG course में Patliputra Vishwavidyalaya में Admission लेने की सोच रहे हैं तो आपके लिए हमारी ये खबर कुछ खास है। Patna के Patliputra Vishwavidyalaya ने 30 मार्च तक रजिस्ट्रेशन करवाने का मौका दिया है, जिसके तहत अब सत्र से 2021-24 के UG course करने की इच्छा रखने वाले छात्र छात्राओं को विलंब दंड के साथ ही 30 मार्च तक रजिस्ट्रेशन का मौका दिया गया। इससे पहले छात्रों के पास केवल 24 मार्च तक का ही समय था। Patna को स्वच्छ बनाने के लिए महज दस हजार लोगों का मिला feedback. हाल ही में स्वच्छता सर्वेक्षण 2022 को लेकर के Patna नगर निगम जागरूकता अभियान शुरू कर चुका है, जिसमें ही feedback महत्वपूर्ण है। जहां पर स्वच्छता सर्वेक्षण को लेकर Patna वाले कितने अवेयर हैं, ये उनकी अवेयरनेस लेवल से पता चलता है। वैसे तो कहने को Patna में करीब 26 लाख सिटीजन हैं, लेकिन Patna नगर निगम से मिली जानकारी के अनुसार अब तक स्वच्छता सर्वेक्षण के लिए महज दस हजार लोगों का feedback सामने आया है। इससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि शहर को स्वच्छ रखने के लिए जागरूकता की क्या स्थिति है। जानकारों की माने तो ये जागरूकता और सर्वेक्षण 2022 में लोगों की भागीदारी पर भी अंक निर्धारित करेगा। ये निराशाजनक है। Patna के LNJP में 400 पेशेंट का होगा इलाज। Patna के लोकनायक जयप्रकाश नारायण सुपर स्पेशलिटी अस्पताल में इलाज कराने वाले पेशेंट के लिए राहत भरी खबर सामने आई है, जिसके तहत ही जगह नहीं रहने पर उन्हें दूसरे अस्पताल का चक्कर नहीं काटना पड़ेगा, क्योंकि जल्द ही ट्रॉमा सेंटर लगाकर इस अस्पताल की क्षमता 400 बेड की होने वाली है। इसके लिए अस्पताल के उत्तर दिशा में खाली पड़ी जमीन पर जल्द ही नए हॉस्पिटल का निर्माण होगा। आपको बता दें कि स्वास्थ्य के अधिकारियों ने बताया है कि इसके लिए पूरी प्रक्रिया कर ली गई है। टेंडर होते ही भवन निर्माण कार्य शुरू हो जाएगा। Holi में बस यात्रियों को नहीं होगी परेशानी। बिहार राज्य पथ परिवहन निगम की तरफ से बस फेरी बढ़ाने की तैयारी Holi को ध्यान में रखते हुए शुरू कर दी गई है। यानी कि Holi के अवसर पर Patna से नालंदा, दरभंगा, मधुबनी और अन्य शहर जाने वाले पैसेंजर्स के लिए अच्छी खबर है। Holi को लेकर परिवहन निगम पहले से ही अलर्ट है। अधिकारियों की माने तो कोरोना महामारी के बाद ये पहली बार है जब कोविड प्रोटोकॉल छोड़कर सभी तरह से पाबंदियां हटा दी गई हैं। इसलिए दूसरे प्रदेश से आने वाले लोगों की सुविधाओं को ध्यान में रखते हुए बस फेरी बढ़ाने का निर्णय लिया गया है।
Holi के बाद Patna में आधी रात को निकलती है विशेष पालकी। Holi का त्योहार अब बस कुछ ही दिनों में आने वाला है। ऐसे में आज हम आपको राजधानी Patna में Holi के बाद होने वाले एक विशेष कार्यक्रम के बारे में बताने जा रहे हैं। Holi के अगले दिन मध्यरात्रि में दीदारगंज थाना क्षेत्र के पुनाडीह से 114 वर्ष प्राचीन बसी बसियौरा मेले का जुलूस निकलेगा। हालांकि इस दौरान कड़ी सुरक्षा व्यवस्था रहेगी, जिसके तहत इस दौरान नशे में पाए जाने वाले गिरफ्तार किए जाएंगे। इसको लेकर निर्देश दीदारगंज थानाध्यक्ष चेतनानंद झा ने पुनाडीह स्थित गुलम हियाचक के श्री महंत हरिहर दास उच्च विद्यालय परिसर में बैठक के दौरान ग्रामीणों को दी है। Patna के अट्ठाईस हजार कर्मचारियों ने दिया संपत्ति का ब्यौरा। बीते दिन Patna जिले के विभिन्न कार्यालयों में तैनात लगभग अट्ठाईस हजार अधिकारियों और कर्मचारियों ने अपनी संपत्ति का ब्यौरा दिया है। हालांकि वो अलग बात है कि अभी आधिकारिक तौर पर उसे सार्वजनिक नहीं किया गया है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि Patna के विभिन्न कार्यालय में तैनात कर्मियों को पंद्रह मार्च तक ही चल और अचल संपत्ति का ब्यौरा उपलब्ध कराने को कहा गया था, लेकिन परेशानी ये आ गई कि अंतिम तारीख तक उनसठ कर्मचारियों ने ब्यौरा नहीं दिया, जिसके बाद ही बीते दिन इन सभी ने संपत्ति का ब्यौरा पेश किया है। Patna में लोजपा रामविलास की तरफ से आयोजित की गई Holi मिलन समारोह, चिराग हुए भावुक। अपने परिवार और अपनी पार्टी के लिए वर्चस्व की लड़ाई लड़ रहे चिराग के अच्छे दिन कब आएंगे ये कहना मुश्किल है, लेकिन चिराग इस पार्टी में लगे जरूर है कि अपनी पार्टी को जनाधार किसी तरह बचा पाए। हालांकि अभी Holi का त्यौहार है, ऐसे में ही Chirag paswan की पार्टी ने भी बीते दिन मिलन समारोह का आयोजन Patna के एसकेपुरी स्थित किया था। यहाँ ही पार्टी के सभी नेता और कई कार्यकर्ता पहुंचे थे। वहीं चिराग भी खुद इस दौरान अपने पिता को याद करते हुए बेहद ही भावुक नजर आए, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। Bihar में कम रहे हैं कोरोना के मामले। Bihar में कोरोना अब छूमंतर होने लगा है। आलम कुछ यूं है कि Bihar में हर दिन के साथ कोरोना के मामलों में गिरावट जारी है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से बीते दिन साझा की गई जानकारी के अनुसार Bihar में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में 9 मामलों की पुष्टि हुई है, जिसके बाद Bihar में अब एक्टिव मरीजों की संख्या घटकर 50 पर रह गई है। वहीं हम राजधानी Patna की बात करें तो Patna में एक मरीज की पुष्टि हुई है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है ajit kumar, monu kumar, ravi kumar, udal kumar, vikas kumar. आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार आज Holika Dahan के मौके पर आप क्या संदेश देना चाहेंगे? अपने जवाब में कमेंट करके ज़रूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Patna की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे।